Hello friends, welcome to our channel Gyan Ganga Ayurveda classes में आज हम लोग बात करने वाले हैं स्वभाव उपरमवाद अर्थात Chikitsa prabhritiya अध्याय के अंतर्गत हम लोग जो ये बात करेंगे स्वभाव उपरमवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, जिससे कि अधिक से अधिक लोगों को मिल सके। तो आइए बात करते हैं कि स्वभाव उपरमवाद क्या है। तो सबसे पहले कि यहाँ पर देखना है कि स्वभाव और उपरम, देखेंगे यहाँ पर दो टर्म है, एक है स्वभाव प्लस उपरम, उपरम। तो ये जानना जरूरी है कि स्वभाव प्लस उपरम, उपरम का मतलब होता है नाश या शांति, नाश या शांति बोलते हैं। स्वभाव मतलब होता है स्वाभाविक, नेचुरल, नेचुरल। इसलिए इस थ्योरी को हम लोग क्या नाम देते हैं, Theory of natural destruction. इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, थ्योरी ऑफ नेचुरल मतलब स्वाभाविक डिस्ट्रक्शन। तो मतलब समझ में आ गया कि थ्योरी ऑफ नेचुरल डिस्ट्रक्शन मतलब कि प्राकृतिक रूप से उसका नाश हो या शांत हो, अर्थात स्वभाव प्लस उपरम, स्वभाव प्लस उपरम, उपरम का मतलब होता है नाश और शांति। अब ये बात आती है कि स्वभाव उपरमवाद किसकी देन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये किसकी देन है, स्वभाव उपरमवाद किसकी देन है, बौद्धों के द्वारा। बौद्ध जो थे ना, बौद्ध, बौद्धों की देन है, अर्थात जो बौद्ध धर्म को मानने वाले हैं उन लोगों ने ये स्वभाव उपरमवाद आपको दिया है। एक इसी से मिलता जुलता एक टर्म आता है स्वभाववाद, ऊपर लिख देते हैं स्वभाववाद। एक थ्योरी है स्वभाववाद जो कि भरद्वाज ऋषि के द्वारा दिया हुआ है, भरद्वाज। तो इतना हम लोग को समझ में आ जाएगा। अब देखेंगे क्या बोला है इसमें, इसमें क्या बोला है तो कहीं ना कहीं हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर बोला है जायन्ते हेतु वैषम्यात, जायन्ते हेतु वैषम्यात विषमाधे धातुव हेतु साम्यात समा तेषाम स्वभाव उपरम सदा। तो देखेंगे यहाँ पर बोला गया है कि यहाँ पर धातुओं के विषम होने से रोग उत्पन्न होते हैं और धातुएं जब सम होती है तो व्यक्ति स्वस्थ हो जाता है। तो हम लोग अभी बात करते हुए आए हैं इस चैप्टर में। तो यहाँ पर देखा गया है कि, कि जिन कारणों से, तो जैसे कहते हैं ना हेतु वैषम्यात जायन्ते हेतु वैषम्यात, अर्थात बोला गया है कि जिन कारणों से देह की धातुएं अर्थात शरीर की धातुएं क्या होती हैं, पुष्ट होती हैं, बढ़ती है, अगर उन कारणों में विषमता आ जाए, हेतु वैषम्य आ जाए, जिन कारणों से शारीरिक धातुएं पुष्ट होती है, बढ़ती है, अगर उनमें क्या होता है, हेतु वैषम्यता, हेतु में अर्थात उन कारणों में विषमता आ जाए तो क्या हो जाएगा, विषमा देह धातुएं, शारीरिक धातुएं विषम हो जाती है। शारीरिक धातुएं क्या होती है, विषम हो जाती है। ठीक है, अब क्या कर रहा है, हेतु साम्यात, और अगर शरीर के धातुओं को पुष्ट करने वाला जो हेतु है अगर वो सम बने हुए हैं, सम बने हुए हैं तो क्या होगा, व्यक्ति स्वस्थ रहेगा, सम की कंडीशन बनी रहती है। उसके बाद दिया है स्वभाव उपरम सदा, तेसाम स्वभाव उपरम सदा। इन धा तेसाम किसके लिए आया है, धातुओं के लिए आया है, धातुओं के लिए आया तेसाम धातुएं, धातुओं का जो उपरम, जो उपरम अर्थात नाश स्वाभाविक तरीके से होता रहता है। एक बार और से रिपीट कर देते हैं कि जिन कारणों से धातुओं की पुष्टि होती है, यदि उन कारणों में विषमता या वैषम्यता आ जाए, विषमता आ जाए तो क्या हो जाता है, शारीरिक धातुएं विषमादेह धातुएं अर्थात शारीरिक धातुएं विषम हो जाती हैं। विषम होगा तो क्या होगा, रोग उत्पन्न होगा। और यदि कारणों में मतलब जो धातुओं को, को मतलब पुष्ट करने वाले जो कारण थे वो सम है तो क्या होगा, देह धातुएं भी सम रहती है, तो शरीर की धातुएं भी सम रहेंगी। और इन धातुओं की शांति, उपरम का मतलब क्या होता है, शांति, इन धातुओं की शांति या नाश स्वभाव से होता है। तो ये अपने आप में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद देखेंगे हम लोग कि इस जो कॉन्सेप्ट है अर्थात theory of natural destruction है अर्थात स्वभाव उपरमवाद है, इसका दार्शनिक आधार क्या है, अर्थात स्वभाववाद का, स्वभाव उपरमवाद का दार्शनिक आधार क्या है, क्या बेस है। तो ये जो भी हम लोग श्लोक देख रहे हैं ये बौद्ध दर्शन का मत है, लेकिन किसने दिया है, Charak sutra - 16 में, अठ, Charak sutra - 16 के 28वें नंबर का श्लोक है जो कि चरक ने लिखा है। लिया कहाँ से है, बौद्ध दर्शन से लिया है। उन्होंने क्या दिखा है तो सामने देख रहे होंगे, प्रवृत्ति हेतु भावानाम न निरोधे अस्ति कारणम केचित अत्रापि मन्यन्ते हेतु हेतुर अवर्तनम। तो मीनिंग देखेंगे कि जो प्रवृत्ति होती है, प्रवृत्ति मतलब होता है उत्पत्ति, तो उत्पत्ति संसार में, उत्पत्ति का मतलब संसार में जो भी चीज़ें उत्पन्न होती है उसका, उसका हेतु है, अर्थात उत्पत्ति का तो हेतु होता है। संसार में जितनी भी वस्तुएं या चीज़ें उत्पन्न होती है उनकी उत्पत्ति का तो हेतु है, प्रवृत्ति हेतु भावानाम। लेकिन न निरोध अस्ति कारणम, लेकिन न मतलब नहीं होता है उसके निरोध अर्थात उसके नाश का कोई कारण नहीं है।
कहने का मतलब कि संसार में जो भी चीज़ें उत्पन्न हो रही है वो उसका कारण होता है, उसका हेतु होता है, लेकिन जो चीज़ें नष्ट हो रही है, निरोध हो रही है, उसका नाश हो रहा है, उसका कोई कारण नहीं है। जैसा कि चैप्टर पढ़ रहे हैं स्वभाव उपरमवाद, स्वभाव से ही उसका नाश होता है। तो प्रवृत्ति में तो हेतु है, अर्थात किसी भी वस्तु की उत्पत्ति में तो हेतु होता है, लेकिन उसके नाश में कोई कारण नहीं होता है। उसके बाद देखेंगे सेकंड लाइन, केचित अत्रापि मन्यन्ते, कुछ अन्य लोग मानते हैं कि हेतु का न होना ही, हेतु हेतुर अवर्तनम, हेतु का न होना ही नाश में कारण मानते हैं। कुछ लोग, कुछ लोग क्या कहते हैं, केचित अत्रापि, यहाँ पर कुछ लोग मानते हैं कि हेतु का न होना ही नाश में कारण मानते हैं। तो हेतु नहीं है जिसकी वजह से उसका कारण होता है, नहीं तो वो बना रहता। तो बात उम्मीद है चीज़ें समझ में आ गई होगी। धन्यवाद।